प्रेंक्स वाल्टम टी ओन चैनल नौले से गड़ में 1990 प्रेंक्स आज हम उत्राखन की नेशनल पार्कों के बारे में जानेंगे तो आई स्टार्ट करते हैं पहला है कॉर्वेट नेशनल पार्क कॉर्वेट नेशनल पार्क को पहले जिम कॉर्वेट पार्क कहा जाता था जब इसके स्टाबना हुई थी 1936 में तो इसका नाम था जिम कॉर्वेट पार्क लेकिन बार में इसका नाम सौतमता की बाद इसका नाम रामगंगर नेशनल पार्क हो गया था 1947 के बाद इसका नाम रामगंदर नेशनल पार्क हो गया था लेकिन 1957 में इसका नाम कॉर्पेट नेशनल पार्क पड़ा था ठीक है तो इसके स्थाफना 1936 में हो थी और सर्थ हेवी के दौरा इसकी स्थाफना हो थी इसका जो छेत्रफल है ये नैनितार और पाड़ी गड़वाल में फैला हुआ है ये कहां कहां फैला है नैनितार और पाड़ी गड़वाल में इसका छेत्रफल कुल जो है 523.82 इसका वर्ग किलोमेडर्स का छेत्रफल है एक नॉम्बर 1973 से 1973 से इसे फॉस्ट बाग सरचन पार्क घोसित क्या गया कब क्या गया से बाग सरचन घोसित पार्क 1973 में आपको डेट याद रखनी है फॉस्ट नॉम्बर 1973 नेक्स है नन्दा देवी नेसन पार्क नन्दा देवी नेसन पार्क ये चमोली में है इसकी स्थाबना 1912 में हुई थी कब ही थी इसकी स्थाबना 1912 में कहां है चमोली में है इसका कुछ खेत्रफल है 624 वर्ग किलो मेटर इस पेसली हिमालाय भालू, मोनाल, कस्तूरी म्रग आधि पसो पक्षियों के लिए परसिद्ध है यहां कर वैसे का विविन प्रकार के पसो पक्षिपाये जाते हैं लेकिन खासी ओर से यह हिमाले भालू, मोनाम आँ तस्तुरि मरत के लिए प्रसिद्ध है नेक्स है फूलो की फाटी फूलो की फाटी नाम से ही समझें hvis पहां है कि फूलो की फाटी फूलो के लिए प्रसिद्ध है और ये 1982 में इसके स्थाप ना होई थी कभूई थी 1902 में कहां है ये चमबोलियम है इसका छेटर फॉल गिटना है छेटर फउल है इसका 87.5 वर्ग किलो मेटर सबसे छोटा while नेश्रवार्ण पार्क शेक होड़ा है इसका कोई छेटर फवल है 87.5 वर्ग किलो मेटर नेक्स Graezy Riastrich Park इसका नाम राजा जी पढ़ा है ये स्री राज गोपाला चारी के नाम पर पढ़ा इसका नाम राजा जी नेशापार्त पढ़ा है इसके साबन 1983 बहुए थी तब हुए थी 1983 में नांद लेवी और फुलो की घाटी ये 1982 में मनेट है उसके बाजा जी नेशापार्त पार्त पढ़ा था उसके अगले ही साथ 1983 में इसका पुल चेत्रफल आट सो बीस पॉइंट बैयालिस वार्वी किलोमेटर 820.42 वार्वी किलोमेटर इसका चेत्रफल है ये हरीद्वार और गहरादूर में वेश्टर फैला है 2016 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर योजना में सामिल कर लिया गया जिहां कर्शन पूछा जा सकता है एक्जाम में कि राज़जी नेशनल पार्व को कब प्रोजेक्ट टाइगर योजना में सामिल कर आ गया गया था कब क्या गया था? 2016 में Next है गंगोत्री नेशनल पार्व गंगोत्री नेशनल पार्व उत्तरकासी में है कहां है उत्तरकासी में और इसकी स्थाबना कब हुई थी 1989 में 1989 में गंगोत्री नेशनल पार्व की स्थाबना हुई थी और यह क्या सकते हैं कि सबसे नया नेशनल पार्व उत्तरकान का और सबसे पुराणया है जिमकॉर्व पार्व इसको जो छेत्रफाल है 2390 2,390 planeta अभी तक देखाऊगा अबने सब ile इसका छेटर्चन सबिकी लेकिन इसका सबसे जादा 2,390 planeta तो इस उत्राखन का सबसे बड़ा नेशनल पार्ग है इक्जामी को श्थो पूछे जा सकता है कि उत्राखनका सबसे बड़ा तो वह कौम सा है गंगोत्री नेशना पार्ड यह उत्तरकासी में है इस सब्सक्राइब को ध्यान लेकिएगा दोजा तीन सो नब्दे किलोमीटर इसका छेत्र फल है यह स्पेशली हिमाले इंभालू कस्तुरिम्रग मोनाल टैगोपान इन सबी जानवार पक्ष्यों के लिए सब्सक्राइब के लिए प्रसिद्ध है तो फ्रैंट आज हमने उत्रखन के नेशन पार्कों के बारे में जाना अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलें थैंक यू ठेक कियर बाबाई करें़ ठेक करेंग